आखिरी उपसमूह जो सबसे विकसित हैं और हम अपने आसपास सबसे ज़्यादा देखते हैं वो है एंजियोस्पर्म। बिल्कुल जिम्नोस्पर्म की तरह एंजियोस्पर्म भी दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें है एंजियो जिसका मतलब है ढका हुआ और स्पर्मा जिसका अर्थ है बीज। एंजियोस्पर्म को पुष्पी पादप या फ्लावरी प्लांट्स भी कहते हैं। एंजियोस्पर्म्स में बीज अंडाशय के अंदर विकसित होते हैं और ये अंडाशय विकसित होकर फल में बदल जाते हैं। बीज के भ्रूण के अंदर कॉटिलेडन्स होते हैं, जिन्हें बीज पत्र कहते हैं, और इन्हीं बीज पत्रों के बेसिस पर एंजियोस्पर्म को दो समूह में बांटा गया, एक बीजपत्री मतलब एक बीज पत्र वाले और द्विबीजपत्री यानी दो बीज पत्रों वाले। और इसके उदाहरण हम फूलों वाले पौधों में अपने आसपास देख सकते हैं। अपनी कॉपी में इसे नोट कर लें, इसे भी नोट कर लें। चलिए अब प्रश्न देखते हैं। प्रश्न कुछ इस प्रकार है, पाइन इनमें से किसका एक उदाहरण है? एंजियोस्पर्म, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म या थैलोफाइट? इसका उत्तर सोचिए। समय समाप्त। इसका सही उत्तर है जिम्नोस्पर्म।